Welcome to GK GS with Manish sir. आज 3 अप्रैल 2023 है और आज के जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर होंगे वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर। आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में दूसरी G twenty tourism working group की बैठक कहाँ होगी? तो ये होगी सिलीगुड़ी में। कहाँ होगी साथियों? तो सिलीगुड़ी में होगी। और सिलीगुड़ी कहाँ पर है? तो वेस्ट बंगाल में है। वेस्ट बंगाल की राजधानी क्या है? कोलकाता। और कोलकाता किस नदी के किनारे है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। यहाँ के गवर्नर कौन है? सी वी आनंद बोस हैं। मुख्यमंत्री कौन है? ममता बनर्जी। और यहाँ पे राज्यसभा 16 है और लोकसभा 42 है। राज्यसभा का वर्णन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 80 में है और लोकसभा का किसमें है? तो 81 में है। ढोल उत्सव पश्चिम बंगाल में मनाया जाता है। बुक्सा राष्ट्रीय उद्यान, सिंगलीला राष्ट्रीय उद्यान, सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो पश्चिम बंगाल में है। पोस्टमैन डोर स्टेप पहल कहाँ शुरू किया गया? तो पश्चिम बंगाल में शुरू किया गया। लक्ष्मी भंडार, लक्ष्मीर भंडार योजना को स्कॉच अवार्ड भी मिला है और स्कॉच अवार्ड की शुरुआत 2003 में हुई थी। हावड़ा से न्यू जलपाईगुड़ी को जोड़ने वाली हावड़ा रेलवे स्टेशन से वंदे भारत एक्सप्रेस को हाल ही में वर्चुअली हरी झंडी दिखाई गई है। किसके द्वारा? तो नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में भारत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रानी कमलापति रेलवे स्टेशन से, कहाँ से? तो रानी कमलापति रेलवे स्टेशन से ग्यारहवीं वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाई है। यह किस राज्य में स्थित है? तो यह मध्य प्रदेश में स्थित है कमलापति रेलवे स्टेशन। साथियों कहाँ पर है? तो मध्य प्रदेश में है। अब देखो, 1 अप्रैल 2023 को भोपाल के मध्य प्रदेश में रानी कमलापति स्टेशन से नई भोपाल से दिल्ली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को हरी झंडी दिखाई गई है। अर्थात साथियों ये जो वंदे भारत चली है ये कहाँ से कहाँ तक चली है? तो भोपाल से दिल्ली के बीच चली है। और भोपाल में कौन से रेलवे स्टेशन से? तो रानी कमलापति रेलवे स्टेशन से साथियों। अब देखो, हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया था? तो कमलापति रेलवे स्टेशन कर दिया गया था। पहले कमलापति रेलवे स्टेशन का प्राचीन नाम क्या था? हबीबगंज रेलवे स्टेशन, जिसका नया नाम क्या है? रानी कमलापति रेलवे स्टेशन। अब यह मध्य प्रदेश में साथियों है, तो मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? भोपाल। मध्य प्रदेश के गवर्नर कौन है? मंगू भाई छगन भाई पटेल। और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? तो शिवराज सिंह चौहान है। यहाँ पे राज्यसभा ग्यारह है और लोकसभा उनतीस है। ओंकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान, डायनासोर राष्ट्रीय उद्यान, कूनो राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो मध्य प्रदेश में है। 2023 के सत्रहवां भारतीय प्रवासी दिवस का आयोजन कहाँ हुआ? तो मध्य प्रदेश में हुआ। देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा इंदौर में है। राजा भोज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर है? तो भोपाल में है राजा भोज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा।
एशिया का सबसे बड़ा बायो सीएनजी प्लांट की शुरुआत कहाँ हुई? तो इंदौर में हुई। डिजिटल एड्रेस के साथ इंदौर शहर देश का पहला स्मार्ट सिटी शहर बना है साथियों। मध्य प्रदेश का स्कूल अब सप्ताह में एक बार बैगलेस होगा। बालिकाओं के लिए पंख अभियान की शुरुआत यहाँ पर हुई। दीदी वाहन सेवा की शुरुआत गर्भवती महिलाओं के लिए मध्य प्रदेश में हुई। खेलो इंडिया गेम्स 2023 का आयोजन कहाँ हुआ? तो मध्य प्रदेश में हुआ। लाडली बहना योजना की शुरुआत कहाँ हुई? तो मध्य प्रदेश में हुई लाडली बहना योजना की शुरुआत। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत के किस शहर में कवक रोग से संक्रमित होने वाला व्यक्ति पाया गया है? तो भारत के कोलकाता शहर में साथियों कवक रोग से संक्रमित होने वाला व्यक्ति पाया गया है। अब कोलकाता में पाया गया है साथियों, तो ईडन गार्डन स्टेडियम कहाँ है? कोलकाता में है। युवा भारतीय स्टेडियम या सॉल्ट लेक स्टेडियम कहाँ है? कोलकाता में है। नेताजी स्टेडियम कोलकाता में है। डायमंड हार्बर, महलों का शहर और भारत का हॉलीवुड किसे बोलते हैं? कोलकाता को बोलते हैं। कोलकाता बंदरगाह हुगली नदी पर स्थित है और यह एकमात्र नदीय बंदरगाह है साथियों। भारत का एकमात्र नदीय बंदरगाह कौन सा है? तो कोलकाता बंदरगाह है जो हुगली नदी पर स्थित है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये कहाँ पर है? तो कोलकाता में है नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। पूर्व रेलवे का हेडक्वार्टर कोलकाता में है। भारतीय रासायनिक जैविक संस्थान का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो कोलकाता में है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग का हेडक्वार्टर कोलकाता में है। केंद्रीय जूट प्रौद्योगिकी अनुसंधान केंद्र का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो कोलकाता में है साथियों। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में दिल्ली इंटरनेशनल ओपन शतरंज खिताब किसने जीता है? तो अरविंद चिदम्बरम ने जीता है दिल्ली इंटरनेशनल ओपन शतरंज खिताब साथियों। अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने महाराजा वीर विक्रम किशोर माणिक्य बहादुर के प्रतिमा का अनावरण किया है साथियों? तो त्रिपुरा के मुख्यमंत्री जो है साथियों, उन्होंने अभी हाल ही में महाराजा वीर विक्रम किशोर माणिक्य बहादुर के प्रतिमा का अनावरण त्रिपुरा की राजधानी कहाँ है? तो अगरतला है, वहां पर की गई है साथियों। इन्हें मतलब किन्हें? तो महाराजा वीर विक्रम किशोर माणिक्य बहादुर को आधुनिक वास्तुकार के रूप में जानते हैं त्रिपुरा के। तो त्रिपुरा के आधुनिक वास्तुकार के रूप में किन्हें जानते हैं? तो विक्रम, महाराजा वीर विक्रम किशोर माणिक्य बहादुर को। अब त्रिपुरा, तो त्रिपुरा की राजधानी क्या है? अगरतला। त्रिपुरा के गवर्नर कौन है? सत्यदेव नारायण आर्य। साथियों त्रिपुरा के मुख्यमंत्री कौन है? तो मानिक शाह हैं त्रिपुरा के मुख्यमंत्री। साथियों आपको बताना है मणिपुर के बारे में। मणिपुर में एक झील है जो साथियों लोकटक झील है, इस पर एक तैरता हुआ नेशनल पार्क है, उस नेशनल पार्क का नाम क्या है? और मणिपुर में साथियों मणिपुर के राज्यपाल कौन है, मुख्यमंत्री कौन है, और यहाँ के बारे में आप जो भी जानते हो उसकी जानकारी देनी है आपको कमेंट बॉक्स में। त्रिपुरा की स्थापना हुई 21 जनवरी उन्नीस को। और तृष्णा वन्यजीव अभ्यारण्य, वाइसन राष्ट्रीय उद्यान, राजवरी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो त्रिपुरा में है। तीनों तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ राज्य कौन सा है? त्रिपुरा है। रुद्रसागर झील और नीरमहल कहाँ है? तो त्रिपुरा में है। और त्रिपुरा की सीमा मिजोरम, असम और बांग्लादेश से लगती है त्रिपुरा की सीमा साथियों। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में किस बैंक ने व्हाट्सएप बैंकिंग सेवा की शुरुआत की है? तो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने व्हाट्सएप बैंकिंग सेवा की शुरुआत की है। अब साथियों बैंकों के द्वारा बहुत सारी योजनाएं की शुरुआत की गई है, जैसे कि कैशबैक कार्ड लॉन्च किसने किया है? एसबीआई ने। जमा योजना उत्सव शुरू किया है एसबीआई ने। बांग्लादेश में भारतीय वीजा केंद्र चलाने की घोषणा एसबीआई ने की है। साथियों बांग्लादेश, बांग्लादेश के संसद का नाम क्या है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। ग्राम सेवा कार्यक्रम की शुरुआत एसबीआई ने की। ग्राहकों की सुविधा के लिए एसएमएस बैंकिंग सुविधा की शुरुआत एचडीएफसी ने की। गुजरात में बैंक ऑन व्हील्स सेवा की शुरुआत एचडीएफसी ने की। बैंक ऑन व्हील्स सेवा की शुरुआत किसने की? तो एचडीएफसी ने की। किसान क्रेडिट कार्ड के डिजिटलीकरण की घोषणा यूनियन बैंक ने की। सुरक्षित बैंकिंग प्रथाओं को बचाने के लिए बिजल आंटी की शुरुआत एचडीएफसी ने की। एचडीएफसी साइबर सिक्योरिटी अभियान मुंह बंद रखो अभियान शुरू किया गया साथियों। उत्सव अभियान खुशियों का त्यौहार बैंक ऑफ बड़ौदा के द्वारा शुरू किया गया। स्मार्ट वायर सुविधा की शुरुआत आईसीआईसीआई बैंक ने की। धन वर्षा योजना की शुरुआत किसने की? तो एलआईसी ने की धन वर्षा योजना की शुरुआत। और किस बैंक को bank of the year award 2022 दिया गया? तो केनरा बैंक को साथियों। साथियों एक अप्रैल को कौन से बैंक ने अपना स्थापना दिवस मनाया है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। अब अगला प्रश्न है आपका, crime and criminal tracking network and system में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर रहा है? तो हरियाणा साथियों, crime and criminal tracking network and system में प्रथम स्थान पर रहा है। अब हरियाणा प्रथम स्थान पर रहा है तो हरियाणा की राजधानी क्या है? चंडीगढ़। हरियाणा के गवर्नर कौन है? बंडारू दत्तात्रेय। हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन है? मनोहर लाल खट्टर। और हरियाणा में राज्यसभा पाँच है और लोकसभा दस है। कालेसर राष्ट्रीय उद्यान, सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान, छिलछिला वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो हरियाणा में है। खापरवास वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ है? तो हरियाणा में है खापरवास वन्य जीव अभ्यारण्य। भिंडावास वन्य जीव अभ्यारण्य, दालमा झील हरियाणा में है। सौरिहंद परियोजना सतलज नदी पर है। National dairy research institute Karnal में है। National brain research centre Gurugram में है। सॉरी, गुरुगांव का नाम हो गया गुरुग्राम, तो नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर कहाँ है? गुरुग्राम में है। और साथियों इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर भी गुरुगांव में है। अब साथियों बुनकरों का शहर किसे बोलते हैं? तो पानीपत को बोलते हैं बुनकरों का शहर।
पालतू कुत्तों का पंजीकरण अनिवार्य करने के लिए सरल पोर्टल की शुरुआत किसने की है? तो हरियाणा ने की है सरल पोर्टल की शुरुआत। साथियों, कुत्ता का वैज्ञानिक नाम क्या है, कुत्ता का साइंटिफिक नेम क्या है, इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। छत्तीसवें अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड हस्तशिल्प मेले की शुरुआत कहाँ हुई? तो हरियाणा में हुई साथियों। और ये जो हरियाणा का अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला है ये विश्व का सबसे बड़ा शिल्प मेला है और ये प्रत्येक वर्ष यहाँ पे होता है हरियाणा के सूरजकुंड में। सूरजकुंड एक झील है साथियों जो हरियाणा में है। अब अगला प्रश्न है आपका, किस राज्य सरकार ने लेक डेवलपमेंट प्रोग्राम जारी किया है? तो तेलंगाना ने साथियों लेक डेवलपमेंट प्रोग्राम जारी किया है। अब तेलंगाना ने किया है तो तेलंगाना की राजधानी क्या है? हैदराबाद है। साथियों हैदराबाद किस रिवर के किनारे है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। तेलंगाना के गवर्नर हैं तमिलसाई सौंदरराजन। तेलंगाना के मुख्यमंत्री हैं के चंद्रशेखर राव। और यहाँ पर साथियों राज्यसभा कितना है और लोकसभा कितना है? तो राज्यसभा साथियों यहाँ पे सात है और लोकसभा कितना है? सत्रह है। और तेलंगाना की स्थापना हुई दो जून 2014 को। कवाल वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तेलंगाना में है। अमराबाद बाघ रिजर्व तेलंगाना में है। कसू ब्रह्मानंद रेड्डी राष्ट्रीय उद्यान तेलंगाना में है। चार मीनार कहाँ है? तो हैदराबाद में स्थित है चार मीनार। और इसका निर्माण किसने करवाया था? तो कुली कुतुब शाह ने करवाया था। हिमायत सागर और सरोवर नगर झील कहाँ है? तो हैदराबाद में स्थित है हिमायत सागर और सरोवर नगर झील। राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम हैदराबाद में है। पाक कला का शहर यूनेस्को के द्वारा हैदराबाद को घोषित किया गया। कोंडा पोचंपा सागर परियोजना ये गोदावरी रिवर पर है और कहाँ पर है? तो हरियाणा में है। कालेश्वरम परियोजना गोदावरी नदी पर स्थित है। समकाका सागर परियोजना ये गोदावरी नदी के ऊपर गोदावरी नदी में स्थित पर स्थित है और गोदावरी नदी किस जिले में है? तो ये है मुलुगु जिले में स्थित है साथियों। यह राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? तो हैदराबाद में है और हैदराबाद मूसी रिवर के किनारे है। तो ये था साथियों आज का आपका महत्वपूर्ण करंट अफेयर। कल मैंने आपसे तीन प्रश्न किया था। पहला था आपका कि विश्व बैकअप दिवस कब मनाया जाता है? तो साथियों विश्व बैकअप दिवस मनाया जाता है एक मार्च को। दूसरा प्रश्न आपने पूछा, मैंने पूछा था कि हंड्रेड परसेंट रेलवे विद्युतीकरण नेटवर्क स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है साथियों? तो हरियाणा साथियों हंड्रेड परसेंट रेलवे विद्युतीकरण नेटवर्क स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य बना है। और तीसरा प्रश्न मैंने किया था कि हाल ही में टी ट्वेंटी में सबसे अधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज हकीम अल हसन किस देश के क्रिकेटर हैं? तो पाकिस्तान के क्रिकेटर हैं साथियों। और आज का आपका प्रश्न है जिसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में कि हाल ही में किसने देश के आर्थिक सुधार में सहायता के लिए यूक्रेन के लिए 15.6 मिलियन डॉलर की सहायता पैकेज को मंजूरी दी है।
दूसरा प्रश्न आपका है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने स्कूल चलो अभियान 2023 की शुरुआत की है? और तीसरा प्रश्न आपका है, why can't elephant be red पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस तीनों का जवाब देना है आपको कमेंट बॉक्स में साथियों। तो ये था आज का आपका महत्वपूर्ण करंट अफेयर। जानकारी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।